नमस्कार दोस्तों पग्यानिकों के अनुसार खजूर दुनिया में एक साथ सबसे जौदा स्रास्थ लाब देने वाला फल है इस फल में वजन और चर्वी घटाने, कॉलस्ट्रॉल, उच्छ, रक्तचाप, स्ट्रॉक और दिल के दोरे जैसी कई शमच्याओं को कम करने तथा उन्हें रोकने की सकती है खजूर में काफी मातरा में पोशक पदार्थ होते हैं इसलिए इसे जब किसी अन्याहर के साथ जोड़ा जाता है तो यह आपके सयापते क्रिया में सुधार करता है और वजन तथा चर्वी कम करने में भी आपकी मड़द करता है तो आईए दोस्तों आज के लाइब सेंज देशी नुश्के में खजूर के कुछ स्वास्त वर्धक गुनों के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं एक आईरन यदि आप एनीमिया से पीडित हैं या आप गर्भवती हैं तो खजूर आपके लिए उतकरष्ट खाद्य है सौ ग्राम खजूर में लगबग 0.9 मिली ग्राम लोह तत्व पाया जाता है जो आपके लिए आवस्यक देनिक जरूरत की 11% मातरा होती है आईरन हीमोगलोबीन और लाल रक्त कोसिकाओं के लिए फाइदे मंद होता है और यह रक्त के माध्यम से आकसीजन के परवाह को प्रचाहित करता है नमबर दो कबज दूर करता है यड़ी आप जिरन कबज से फीडित हैं तो रात में एक गलास पानी में कुछ खजूर भिगो दें और अगली सुबह इस पानी को पी लें यह पानी आपके पाचन को बढ़ावा देगा और इसके रेचक गुन कबज दूर करने में मदद करें नमबर तीन खजूर शरीर के वजन को नियंतरित करते हैं रोजाना सुगह खाली फेट खजूर का सेवन सर प्लस फैट और वजन को रोकने का एक सांदार तरीका है हलांकि इन में चीनी की मातरा ज्यादा होने के कारण इसे एक साथ अधिक मातरा में खाने से बचना चाहिए नमबर चार खजूर कॉलेस्टरोल के इस तर को नियंतरित करते हैं खजूर रक्ति बाहिकाओं को साफ करके रक्त के ठक्कों को रोकता है और कॉलेस्ट्रोल के इस तर को नियंत्रित करता हैं अमबर पांच हरदय को मजबूत करते हैं अपने हरदय को मजबूत करने के लिए खुछ खजूर रात को पानी में भिगो दें अगली सुबह भीगे नहीं कर सकते हैं तो इन्हें स्मूती, रस या अन्य खाड़ पदार्तों के साथ मिला कर सेवन करें नमबर छे, रक्त चाप को सामानने करते हैं यदि आप उस रक्त चाप से पीडित हैं तो आपको खजूर को निस्चित रूप से अपने आहार में जोड़ना चाहिए क्योंकि इन में पोटेशियम भरपूर मातरा में पाया जाता है और सोडियम ना के बराबर होता है पांच से छे खजूरों में 80 मीली ग्राम मेगनेशियम पाया जाता है यह एक महतो पुरुन खनिज है जो रक्त वाहिकाओं के माध्यम से फैल कर रक्त के प्रवाह को सही करता है रक्तचाप को कम करने के लिए लगबग 370 मीली ग्राम मेगनेशियम की आवश्चक नमबर 7 श्ट्रॉक को रोक सकते हैं खदूर में मदूद पोटेशियम तंत्री का तंत्र के स्वास्त में सुधार करता है और इस परकार यह श्ट्रॉक के जोखिम को कम करता है स्ट्रोक रोकने के लिए रोधाना 400 मिलिग्राम पोटेसियम की जरूरत होती है दोस्तों ये था आज का लाइक चेंज देशी नुश्का आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें अपने दोस्तों में सेर भी करें और अगर वीडियो में आपको कुछ कमी लगे तो इन कमीयों के बारे में हमें कॉमेंट के माध्यम से बताएं ताकि हम इसमें और अधिक सुधार ला सकें दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब जरूर कर लें ताकि हमारे हर उपयोगी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी दोस्तों का तहे दिल से धन्यवाद